आज आम आदमी पार्टी को वजूद में आए 10 साल मुकम्मल हो चुके हैं। अरविंद केजरीवाल ने 10 साल पहले आम आदमी पार्टी का फाउंडेशन रखा था। 10 साल मुकम्मल होने पर आज gulbarga शहर में Aam Aadmi Party city president Sajjad Ali Inamdar और दीगर लीडर्स ने पार्टी ऑफिस में जश्न मनाया है। और साथ ही कर्नाटका में असेंबली इलेक्शन को करीब देख Gulbarga north MLA aspirant Sajjad Ali Inamdar ने मिस कॉल नंबर रिलीज़ किया है। स्क्रीन पर नजर आ रहे नंबर पर मिस कॉल देकर आप सज्जाद अली इनामदार को सपोर्ट कर सकते हैं। आपका मिस कॉल ये साबित करेगा कि आने वाले असेंबली इलेक्शन में आप gulbarga नॉर्थ से सज्जाद अली इनामदार को अपना वोट देने वाले हैं। इस प्रोग्राम में सज्जाद अली इनामदार के साथ Ghulam Rasool north coordinator, Mukhtar Alam general secretary, Sanjeev Karekar vice president, doctor Raghavendra rural MLA aspirant, SS Benakanahalli Afzalpur MLA aspirant, Mohammad Arif auto wing north president, Anand auto wing north vice president, Karan Rathod south president, Mir Mohsin Ali north president, doctor Imran Ashfaq Ali Inamdar, Mehboob Ali, Khwaja Hussain और दीगर लीडर पार्टी वर्कर मौजूद थे।
This video sponsored by Manialin, Open Bed, AC and non-AC Lodge, Wi-Fi connection facility, separate locker, 24/7 hot and cold water, deluxe stay and much more. Address Supermarket, opposite Chetan School, Gulbarga.
आज आम आदमी पार्टी का 10वां जो है ना फाउंडेशन डे है। हम हमारे आम आदमी पार्टी कलबुर्गी सिटी के ऑफिस में आज मना रहे हैं। इस फंक्शन में हमारे नॉर्थ के कोऑर्डिनेटर गुलाम रसूल साहब हैं, वाइस प्रेसिडेंट संजीव करेकल साहब हैं, हमारे जनरल सेक्रेटरी मुख्तार आलम साहब हैं और रूरल के कैंडिडेट जनाब डॉक्टर राघवेंद्र कुलकर्णी साहब हैं, हमारे साई बेनकनल्ली साहब अफजलपुर से कैंडिडेट हैं और जो है हमारे 27 के प्रेसिडेंट, वार्ड नंबर 27 के प्रेसिडेंट अलाउद्दीन साहब हैं, वार्ड नंबर 41 के प्रेसिडेंट ख्वाजा मोइनुद्दीन हैं और दीगर हमारे जो है ना पार्टी के ऑटो विंग के सदर जो है ना आरिफ मोहम्मद आरिफ हैं। इन तमाम के मौजूदगी में आज हम यहाँ आम आदमी पार्टी कलबुर्गी सिटी ऑफिस में आम आदमी पार्टी का 10वां जो है ना फाउंडेशन डे मनाएं। आज इस फाउंडेशन डे के मौके पर हमने gulbarga नॉर्थ के कैंडिडेट जो मैं हूँ सैयद सज्जाद अली इनामदार एस्पिरेंट gulbarga नॉर्थ, आज मेरा ये मिस कॉल gulbarga नॉर्थ का मिस कॉल नंबर जो है ना आवाम के लिए रिलीज़ कर रहा हूँ। हम सब ऑलरेडी आप रिलीज़ कर चुके हैं। हमारा मिस कॉल नंबर है 7065113636।
7065113636 ये हम मेरा नंबर है। आप तमाम Gulbarga के शहरियों से मेरी गुजारिश है, मेरी अपील है, मेरे भाइयों से, मेरे बहनों से, तमाम नॉर्थ के वोटर से अपील है, हमको चेंज चाहिए, बदलाव चाहिए। Gulbarga शहर को एक आली मियार का शहर बनाना है, स्मार्ट सिटी बनाना है। तो आज हम आम आदमी पार्टी के तमाम कार्यकर्ता यहाँ पर अहद कर चुके हैं। आज अहद करते हैं Gulbarga जो 40 साल में ना हो सका डेवलप, वो डेवलपमेंट हम 5 साल, अगले 5 साल में करेंगे। मैं अवाम से अपील करता हूँ, हाथ जोड़कर अपील करता हूँ, आप जो है ना इस मर्तबा जैसा कि दिल्ली में बदलाव आया, वहाँ तरक्की हुई, वहाँ के लोगों को फ्री पानी मिल रहा है, फ्री करंट मिल रहे, 300 यूनिट, 200 यूनिट, और जो है ना फ्री हॉस्पिटल मिल रहे। आले शान में आली मियार के जो है ना 5 स्टार होटल्स नहीं रहते, उससे बढ़ के जो है ना स्कूल्स बने हैं। तो हमारे यहाँ भी जो है ना आली मियार के स्कूल बने, हमारे बच्चों को अच्छी से अच्छी तालीम मिले, टोटल फ्री तालीम मिले। उसके बाद हेल्थ, टोटल फ्री हेल्थ मिले, अच्छे अच्छे दवाखाने बने, मोहल्ले क्लिनिक बने Gulbarga सिटी में, और स्कूल्स बने। ये पानी फ्री देंगे, करंट फ्री मिलेगा। इसके लिए बदलाव ज़रूरी है। जैसा दिल्ली वालों ने कहते थे दिल्ली में क्या आएगी आम आदमी पार्टी, कहाँ है झाड़ू बोलते थे, कुछ भी नहीं था, एक सीट भी नहीं थी। हमारे फाउंडर, हमारे नेता श्री अरविंद केजरीवाल जी ने जो जादू करके बताया है, जो जादू करके बताया है, वो जादू आज Gulbarga में भी करना है, कर्नाटका में भी करना है। कर्नाटका में करना है इसलिए करना है, कर्नाटका की आवाम को भी दिल्ली के जैसी फैसिलिटीज़ मिले, कर्नाटका की आवाम को जो है ना पंजाब के जैसी सहूलत मिले। आज हम गुजरात जीत रहे हैं, गुजरात 100% जीत रहे हैं। गुजरात के बाद नंबर कर्नाटका का है और Gulbarga का है। Gulbarga नॉर्थ हम जीत के रहेंगे। कुछ लोगों का कहना है अरे बहुत कमज़ोर है आम आदमी पार्टी, यहाँ क्या होता है। तो उन लोगों को मेरा जवाब है, हमारे यहाँ से 7 से 8 हज़ार रजिस्टर्ड मेंबर हैं, उन्हें कोई ज़बरदस्ती से पार्टी में नहीं लिया। वो हर एक आदमी 10 से 15 वोट जो है ना पार्टी को यानी नॉर्थ के कैंडिडेट को दिलाएगा। ये हर एक वॉलंटियर का, हर एक मेंबर का वादा है। हमारे पास जितने भी यहाँ बैठे हैं लीडर्स बैठे हैं, ये बहुत बढ़िया भारी लीडर नहीं है, कड़क शर्ट नहीं है इनके, मगर इनके अंदर कड़क क्वालिटी है, कड़क मेयार है। कैसा काम करना, ऑफिसर से कैसा काम लेना, ये हम जानते हैं। तो इस मौके पर मैं एक कॉरपोरेशन, सिटी कॉरपोरेशन के सहूलत के बारे में बताता हूँ। अगर आम आदमी पार्टी आई, तमाम सहूलत जो ना ऑनलाइन होंगी, हर चीज़ आपके birth certificate, death certificate, permission, mutation, construction permission जो भी कॉरपोरेशन से होता है, आपको घर को जाने, वहाँ कॉरपोरेशन को जाने की ज़रूरत नहीं। हम जो है ना सारी सहूलत जो है ना आम आदमी पार्टी ऑनलाइन करेगी। आप घर में एप्लीकेशन डालेंगे तो 10 या 15 दिन में, यानी जो मुद्दत रहेंगी वो मुद्दत में वो सर्टिफिकेट, वो पेपर आपका आपके घर को पहुंचेगा। उसके बाद RTO, हमारे मोटर व्हीकल एक्ट में ये जो दुश्मन अवाम दुश्मन सरकार है, ब्रिटिश जो है ना जब हम पर हुकूमत करते थे लगान लेते थे, आज हमारे को जो है ना मोटरसाइकिल पे फाइन, ऑटो पे फाइन, लारी पे फाइन, फलां पे फाइन, फलां ऐसा फाइन है, इतने आइटम हैं, अगर पूरे डालेगा तो वो जो गाड़ी है ऑटो रहने, टू व्हीलर रहने, वहीं बेच के वो पुलिस वो जो है सरकार को यहाँ के होम मिनिस्टर को दे के आना पड़ता है। तो होम मिनिस्टर का इतना प्रेशर है पुलिस डिपार्टमेंट पे, दबा के पुलिस आवाम पे फाइन डालो, पैसे वसूल करो, हमको भ्रष्टाचार के लिए पैसा कम पड़ रहा है। तो आज ये हालत हमारी आके पहुंची है, इसको बदलना चाहिए। तो तमाम स्टूडेंट से मैं अपील करता हूँ, अगर हमारी सरकार आई आपको कोई नहीं सताएगा, कोई फाइन नहीं, हम उसमें तरमीम करेंगे, हम उसमें तरमीम कराएंगे। ये आम आदमी पार्टी का वादा है। अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।
संविधान दिवस का मैं पूरे देश को मुबारकबाद देना चाहता हूँ और इसके साथों साथ एक आंदोलन से जन्म ली हुई पार्टी आम आदमी पार्टी का स्थापन दिवस का आज बर्थडे है। आज आम आदमी पार्टी का, आज आम आदमी पार्टी बर्थडे का मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ पूरे हमारे देश के कार्यकर्ताओं को। और आम आदमी पार्टी किस लिए बनी, जो भ्रष्टाचार 75 साल से भ्रष्टाचार और जात धर्म की राजनीति जो चल रही है, इसे ख़त्म करने के लिए आम आदमी पार्टी बनी है। और आम आदमी पार्टी जो बाबा साहेब अम्बेडकर का जो सपना था, वो सपना अरविंद केजरीवाल जी पूरा करेंगे। आज हमारे देश के अंदर आज युवाओं बेरोज़गार है, रोज़गार देने का काम पार्टी आज दिल्ली और पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी कर रही है। और पूरा देश के अंदर एक ऐसी पार्टी आम आदमी पार्टी के ऊपर उम्मीद है पूरी देश की प्रजा को, एक अच्छी पार्टी है, वो देश का भविष्य बना सकती है, हमारे बच्चों का भविष्य बना सकती है, हमारे बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सकती है, तो केवल आम आदमी पार्टी ही है। एक और हमारे माता बहनों को सुरक्षा दे सकती है तो केवल आम आदमी पार्टी वो सुरक्षा दे सकती है। ये भरोसा है पूरे देश की प्रजा का। हम आने वाले दिनों में हर इलेक्शन पूरी ताकत से लड़ेंगे और जीतेंगे। जय हिंद, जय कर्नाटक।
ಇಂದಿನ ಸಮಾರಂಭದ ನೆಚ್ಚಿನ ನಾಯಕರಾದ ಶ್ರೀ ಸಜ್ಜಾದ್ ಅಲಿ ಸಾಹೇಬ್ರೇ, ನಮ್ಮ ಮಿತ್ರರಾದ ಡಾಕ್ಟರ್ ರಾಘವೇಂದ್ರ ಸಾಹೇಬ್ರೇ, ಜನರಲ್ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಆಲಂ ಸಾಬ್ ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ಅಫ್ಜಲ್ಪುರದ ಪ್ರಭಾವಿ MLA ಶ್ರೀ ಬೆನಕಳಿ ಸಾಹೇಬ್ರೆ, ನನ್ನ ಮಿತ್ರರೇ, ನನ್ನ ಸಹೋದ್ಯೋಗಿಗಳೇ, ಈ ದಿನ ಭಾಳ ಶುಭ ದಿನ, ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ಹಬ್ಬದ ವಾತಾವರಣ ದಿನ. ಇಂದು ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಸಂವಿಧಾನವನ್ನು ಸ್ಥಾಪನೆಯಾಗಿದ್ದ ದಿನ, ಇದನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಅಳವಡಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದ ದಿನ. ಈ ಸಂವಿಧಾನದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ 7 ಮಾನವ ಹಕ್ಕುಗಳನ್ನು ಕೊಡಲಾಗಿದೆ. ಅವು ಯಾವ್ಯಾವಂದರೆ ಏನಪ್ಪ ಅಂದರೆ ಓಟು ಕೊಡೋ ಹಕ್ಕು, ಧಾರ್ಮಿಕ ಹಕ್ಕು, ಆಸ್ತಿ ಹಕ್ಕು, ಹೀಗೆ 7 ಕೊಡಲಾಗಿದೆ. ಇದೇ ದಿನ ನಮ್ಮ ಆಮ್ ಆದ್ಮಿ ಪಾರ್ಟಿ ಪಕ್ಷವು ಜನ್ಮ ತಾಳಿತು. ಈ ಜನ್ಮ ತಾಳಿದ ದಿನ ನೋಡಿದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಆಮ್ ಆದ್ಮಿ ಪಕ್ಷ ನೇತಾ ಅವರು ಎಷ್ಟು ಎಚ್ಚರ, ಎಷ್ಟು ವಿಜ್ಞಾನಿಗಳ, ಎಷ್ಟು ಸಮಾಜ ಸುಧಾರಿಕರ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ. ಇದೇ ದಿನ ಅವರನ್ನು ಆರಿಸಿಕೊಂಡರು. ಈ ದಿನ ಅವರು ನಮ್ಮ ಜಗತ್ತಿನಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ದೇಶ ನಂಬರ್ 1 ಮಾಡಲು ಅವರು ಪಣ ತೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಈ ದಿನ ನಾವು ಎಲ್ಲ ರಿಟೈರ್ಡ್ ನಿವೃತ್ತ ಅಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ, ಗುರು ಹಿರಿಯರಿಗೆ, ಸಮಾಜ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯ ನಾಗರಿಕರಿಗೆ ನನ್ನ ಕಳಕಳಿಯಿಂದ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾನೆ, ಈ ನಮ್ಮ ಆಮ್ ಆದ್ಮಿ ಪಕ್ಷಕ್ಕೆ ತಾವೆಲ್ಲ ಬೆಂಬಲ ಕೊಡಿ, ಕೈ ಜೋಡಿಸಿ ನಮ್ಮ ದೇಶವನ್ನು ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಬದಲಾವಣೆ ತರಲು ತಾವೆಲ್ಲ ಸಹಕಾರ ಆಗಬೇಕಂತೂ ನಾನು ಕಳಕಳಿಯಿಂದ ಕೇಳಿ ನನ್ನ 2 ಮಾತುಗಳನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ.
सब लोगों को मैं सब लोगों का तहे दिल से मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग पार्टी में आए हैं। ये पार्टी के बारे में मैं इतना बताना चाहता हूँ कि अरविंद केजरीवाल जी का जो डायनेमिक लीडरशिप जो आज हिंदुस्तानी क्या पूरे वर्ल्ड में उनका नाम है, और हम लोग उस आदमी के साथ में हम लोग जुड़े हुए हैं। पार्टी का मनोबल बहुत ऊंचा है। आप किसी भी आदमी से जाके बात करेंगे तो आप आराम से बात कर सकते हैं, आप अपने दिल की बात उस सामने वाले से रख सकते हैं, क्योंकि आप आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए हैं। आम आदमी पार्टी से बात करने के लिए आपको कुछ डर खौफ की ज़रूरत नहीं है। और साहब ने जैसे बताया अभी कि हम लोगों का भी हौसला बहुत बुलंद है कि गुजरात के इलेक्शन के बाद, गुजरात के इलेक्शन और रिज़ल्ट के बाद हम लोगों को टाइम भी नहीं मिलेगा, इतना हम लोगों को काम करना है अभी, क्योंकि हम अरविंद केजरीवाल साहब को यहाँ gulbarga में बुलाने वाले हैं। और आप देखिएगा उस वक्त हमारे पार्टी का जो है मनोबल कितना ऊंचा हो जाएगा। हम लोगों को तन मन धन से इस पार्टी के लिए 24/7 लग जाने का है। एक अकेला आदमी अरविंद केजरीवाल आज पूरे हिंदुस्तान में एक उम्मीद की किरण लेके आया है कि सबको ये उम्मीद है कि हो सकता है ये मोदी जी को एक अच्छा फाइट दे सकता है। और उसका जीता जागता एग्जाम्पल अभी आप गुजरात के इलेक्शन में देख लीजिए जाकर के, आप मोबाइल ऑन कीजिए और आपको देखिए कि क्या पूरी आवाम रोड पे आ गई है। उन लोगों को क्या चाहिए? तब्दीली चाहिए। आज 27 ईयर्स से वो लोग वहाँ पे सफ़र कर रहे हैं। पूरा का पूरा गुजरात का बिजनेस जीरो पे चला गया है, माइनस में चला गया है। उन लोगों को तब्दीली चाहिए। वो तब्दीली कैसे होगी? जब वहाँ की सरकार बदलेगी, जब वहाँ आम आदमी पार्टी, हमारे अरविंद केजरीवाल साहब वहाँ पे जाकर के आज हर घर घर में उनका स्वागत हो रहा है।